हिट एंड रन का मतलब टक्कर मारना और भाग जाना। आजकल ये मामला छाया हुआ है। दरअसल सरकार हिट एंड रन का नया कानून पेश करने वाली थी, लेकिन अब इस कानून को रोक दिया गया है। ऐसे में सवाल यह है कि आखिर हिट एंड रन के केस में एक्सीडेंट से पीड़ित शख्स को कितना मुआवजा मिलता है और सजा का क्या प्रावधान है। नमस्कार, मैं हूं प्रियंका, आप देख रहे हैं T V nine Bharatvarsh. Hit and run के नए कानून के खिलाफ पूरे देश में ट्रक ड्राइवर्स ने हड़ताल की तो सरकार ने इस कानून को रोक दिया। लेकिन एक सच्चाई ये भी है कि भारत में सड़क एक्सीडेंट होना एक बड़ी समस्या है। इनमें से कई दुर्घटनाएं हिट एंड रन की भी होती हैं, जिनमें एक गाड़ी सवार किसी दूसरे व्यक्ति को टक्कर मार देता है और फिर मौके से भाग जाता है। ऐसे मामले में पीड़ित घायल होता या फिर उसकी मौत तक हो जाती है। अगर कोई हिट एंड रन का शिकार होता है तो उसको सबसे पहले मुआवजा मिलने का रास्ता है insurance. Indian motor vehicle act के अनुसार इंश्योरेंस कराना अनिवार्य है और हिट एंड रन के मामले में इंश्योरेंस के जरिए मुआवजा मिल सकता है। अगर आपने अपने इंश्योरेंस में कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी ऐड कराया है तो गंभीर रूप से घायल होने के मामले में पचास हजार रुपये और मौत के मामले में दो लाख तक का मुआवजा आपको मिल सकता है। अब आपको ये जानना चाहिए कि हिट एंड रन के मामले में मुआवजे का दावा करने के लिए क्या डॉक्यूमेंट्स जमा करने होंगे। अगर मामला मौत का है तो मृत्यु प्रमाण पत्र और गंभीर रूप से घायल होने के मामले में अस्पताल से जारी मेडिकल रिपोर्ट। अब आपको बताते हैं हिट एंड रन से जुड़ा कानून। अगर कोई ड्राइवर लापरवाही के साथ किसी शख्स का एक्सीडेंट कर देता है और मौके से भाग जाता है तो इस मामले में आरोपी को दस साल तक की कैद और सात लाख रुपए जुर्माना हो सकता है। हालांकि सरकार ने फिलहाल इस कानून को लागू न करने का फैसला किया है। ऐसी हर अपडेट के लिए देखते रहिए TV nine Bharatvarsh. साथ ही वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें।